जय हिंद जय भारत दोस्तों। गाइज यहाँ पर आप सबको बहुत ही आसानी से हम बताने वाले हैं आपको root Ka jod, root Ka ghatav, root Ka guna और root Ka bhag. तो इतना आसानी से समझाएंगे कि आप एकदम समझ ही जाएंगे। तो गाइज यहाँ पर आप सब ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप सबको क्लियरली दिख रहा है root Ka jod और यहाँ पर देखिए है root three plus root three. अब इसको कैसे जोड़ना है तो आपको यहाँ पर ये चीज़ पहले ध्यान देना है कि रूट वाला दोनों समान है या नहीं। तो यहाँ पर ये भी और ये भी, ये दोनों आपस में समान है यानी बराबर है, कॉमन है। तो भाई साहब कॉमन है तभी जुटेगा। तो जुटेगा तो सबसे पहले आप जोड़ना है कैसे, तो रूट के आगे कुछ है या नहीं, तो रूट के आगे कुछ भी नहीं है, यानी कुछ भी नहीं है, यहाँ भी कुछ भी नहीं है। तो भाई साहब रूट के आगे अगर कुछ नहीं है तो आपको लिख देना है एक, और यहाँ भी कुछ नहीं है, इसका मतलब यहाँ भी लिखा जाएगा एक। तो ये दोनों को पहले जोड़ेंगे, जो जो रूट के आगे होगा उसे पहले हम जोड़ेंगे। तो रूट के आगे हमारा एक है और यहाँ भी एक है, तो दोनों को आपस में जोड़ेंगे तो एक एक कितना हो जाएगा दो, और ये रूट थ्री और ये रूट थ्री ये दोनों समान है, इसलिए यहाँ पर एक लिखा जाएगा। तो यहाँ पर आपका ये रहा आंसर, ठीक है। तो आइए यहाँ पर और, और भी हम आगे देखते हैं कि आगे किस तरह से है। तो आगे हमारा यहाँ पर ये रहा। अब इसको कैसे जोड़ना है तो मैंने आपको अभी भी बताया है कि रूट के आगे जो रहेंगे उसको पहले जोड़ना है। और हाँ, ये भी ध्यान देना है कि रूट वाले दोनों आपस में बराबर हैं कि नहीं। तो यहाँ पर ये बराबर है और ये यह भी बराबर है, यानी दोनों आपस में समान है, तभी यहाँ पर जुटेगा, ठीक है। तो जुटेगा तो पहले इसको जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर दो है और यहाँ पर तीन है, तो ये दोनों को पहले आपस में हम जोड़ेंगे। तो दो और तीन हमारे कितना हो जाएगा, ओ माई गॉड, हाँ दो और यहाँ पर तीन, यहाँ पर हो जाएगा आपको पाँच। और इसके बाद ये और ये दोनों क्या है, समान है, तो इसलिए इस तरह से आपको हो जाएंगे। तो ये रहा आपका आंसर, ठीक है। तो चलिए अब इसको आगे और भी हम समझते हैं। और अगर मान लेते हैं कि यहाँ पर समान नहीं है, ये रहा आपके सामने और ये दोनों रूट वाले जो है समान नहीं है, तो अब इसको कैसे किया जा सकता है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये और ये समान तो नहीं है, इसका मतलब ये नहीं जुटेंगे, नहीं जुटेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए ये जैसे हैं वैसे आप लिख दीजिए, इस तरह से आपको नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका आंसर। तो भाई साहब यहाँ तक भी आप समझ गए होंगे। तो अभी अभी हमने क्या देखा, root Ka jod देखा। अब समझते हैं root Ka ghatav. ओके, तो आइए यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो भाई साहब यहाँ पर आप देख सकते हैं root Ka ghatav. Root Ka ghatav में भी यही ख्याल रखना है कि अगर रूट वाले दोनों आपस में समान होंगे तभी हम घटा सकते हैं, ठीक है, अन्यथा नहीं। तो रूट रूट समान है, इसका मतलब ये दोनों को काट भी सकते हैं। तो ये दोनों को काटेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, जीरो, खत्म। जी हाँ साथियों, हमारा कितना आ जाएगा, जीरो। अब यहाँ पर समझिए, अब इसके नीचे यहाँ पर पहले रूट वाला देखना है कि ये और ये दोनों समान है कि नहीं। तो ये ये रूट वाला और ये रूट वाला दोनों आपस में क्या है, समान है, इसका मतलब ये घटेगा। तो अब आपको क्या करना है, चार में से दो गया, हमारा कितना बच जाएगा, दो। इसको हम ब्रैकेट में कर लेते हैं। हाँ तो भाई साहब चार में से दो गया, बच गया दो, ठीक है। अब यहाँ पर रूट फाइव है और रूट फाइव है, तो ये दोनों को हम कॉमन ले लेंगे, तो इस तरह से, तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। तो आइए अब हम आगे और सीखते हैं। तो एक और मैंने एग्जाम्पल ले रखा है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर आप आसानी से समझेंगे तो आपको दिख रहा है दोनों के दोनों कॉमन नहीं है। रूट वाले देखिए ये और यहाँ पर एक रूट है, तो ये दोनों आपस में कॉमन है, समान है, नहीं समान है। अब नहीं समान है तो क्या होगा, नहीं घटेगा। जी हाँ साथियों, नहीं घटेगा। तो अब आपको क्या करना है, इसको क्या किया जाएगा कि दोनों जैसे हैं वैसे हम लिख देंगे। तो यहाँ पर जिस तरह है वैसे लिख दीजिए, तो इस तरह से और इस तरह से, ऐसे ऐसे और ऐसे। तो यहाँ तक आपको क्लियर रहा होगा। तो आइए अब हम आगे सीखते हैं, ठीक है। तो हमने घटा भी सीख लिया, अब हम सीखते हैं रूट का गुना। जी हाँ साथियों, अब हम सीखते हैं रूट का गुना। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर है root three multiple root three. तो अब इसको कैसे करना है, तो यहाँ पर गुना होंगे तो यार कॉमन है, इसका मतलब ये खचाक मैंने कितना हो जाएगा भाई साहब, तीन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका तीन हो गया, ठीक है। तो ये भी आपको क्लियर रहा होगा। अब इसके बाद हमारा आगे आ जाता है, देखिए ये रहा आपका गुना। तो यहाँ पर पहले रूट वाला देखना है कि कॉमन है या नहीं। तो यहाँ पर भी रूट वाला क्या है, कॉमन है। तो भाई साहब पहले ये वाला को गुना करेंगे, तो छः दुना के कितना हो जाएगा, बारह, यहाँ पर बारह हो जाएगा। और इसके बाद फाइव रूट है और यहाँ पर भी रूट फाइव है, ठीक है। तो ये दोनों को कॉमन हम ले लेंगे, तो मल्टीपल कितना हो जाएगा, फाइव, तो बारह पाँच साठ। जी हाँ, ये इसका आंसर कितना हो गया, साठ हो गया। तो ये भी आपको क्लियर रहा होगा, ठीक है। तो आइए और अब हम समझते हैं और भी चीज़ें को। यहाँ पर आप समझिए रूट वाला देखिए कॉमन नहीं है, ये ये रूट और ये रूट, ये दोनों आपस में समान है, नहीं समान है। तो अब इसको कैसे करना है, यहाँ पर आप देखिए, पहले रूट वाले जो है, रूट से पहले जो है उनको गुना कर लेंगे। तो सत्तर कितना हो जाएगा भाई साहब, सत्तर आपको हो जाएगा इक्कीस, और ये और ये दोनों समान नहीं है, तो अब क्या करेंगे, इस तरह से गुना कर लेंगे और ऐसे बड़ा में कर लेंगे, और इसके बाद इसे यहाँ पर फाइव लिखेंगे, और इसके बाद मल्टीपल यहाँ पर रूट वाला यहाँ है तो यहाँ पर ये सात लिख देंगे। अब क्या करना है यहाँ पर आपको समझिए, ये वाला जो गुना है इसको यहाँ पर हटा लीजिए, ठीक है। यहाँ पर इक्कीस हो गया और इसके बाद पाँच सत्ते पैंतीस, तो रूट में अंदर कितना हो जाएगा पैंतीस। तो इस तरह से आप बना सकती हैं, ठीक है। तो ये आपका बन गया, ठीक है।
चलिए आगे अब हम सीखते हैं root Ka bhag. जी हाँ साथियों, आगे हमारा अब क्या है, root Ka bhag. इसको कैसे बनाना है, तो यहाँ पर देख सकते हैं रूट टू है और इसके बाद मल्टी अथी मल्टीपल डिवाइडेड बाय रूट टू है। ओके, तो अब इसको कैसे करना है, तो बस आपको कुछ करना नहीं है, कॉमन है तो ये यहाँ पर लिख देंगे रूट टू और इसके बाद यहाँ भी लिख देंगे रूट टू और दोनों को आपस में क्या कर देंगे, यहाँ पर धड़ाक धड़ाक काट देंगे, यानी हमारा कितना आ जाएगा, एक यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो root Ka bhag इस तरह से आप बना सकते हैं। और हम उदाहरण ले रहे हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए ये रूट वाला और ये रूट वाला, ये दोनों समान हैं। तो अब क्या करेंगे, अब ऐसे पहले लिखेंगे तो टू रूट फाइव, इसके बाद ऐसे करेंगे, ये वाला चार यहाँ लिखेंगे पटाख से और यहाँ पर इस तरह से। अब आपको जो जो सामान दिख रहा है काट दीजिए, ये और ये सामान दिख रहे हैं तो ऐसे काट देंगे। अब क्या करेंगे भाई साहब, यहाँ पर भी ये और ये कटेगा तो अब इसको काट देंगे, दो दूना के चार, तो यहाँ पर दो हो गया। अब इसका आंसर कितना हो जाएगा, तो भाई साहब एक बटा दो। ठीक है, तो यहाँ पर एक बटा दो आंसर हो गया। ठीक है, तो अब हम आगे और सीखते हैं। अब बराबर वाला था तो अब बिना बराबर वाले, ये तो बराबर वाले थे। अब इसके बाद हमारा ये देखिए, ये हमारा क्या है, बराबर वाले नहीं है। तो अब इसको कैसे करना है, तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्या कीजिए कि जैसे है वैसे लिखिए, इस तरह से लिख दीजिए। और इसके बाद आपको क्या करना है, रूट अंडर फाइव लिख दीजिए। और इसके बाद आप क्या कीजिए, ये तो समान नहीं है, इसका मतलब ये कटेंगे नहीं, तो अब इसको बड़ा सा रूट में आप लिख दीजिए थ्री बटा फाइव। ठीक है, तो अब यही आपका हो गया आंसर। तो भाई साहब आज के इस वीडियो में हमने क्या क्या सीखा, हमने यही सीखा root Ka jod, root Ka ghatav और root Ka bhag. अगर यहाँ तक की जानकारी में अगर आपको दिक्कत लगा हो तो आप नीचे ज़रूर लिखिएगा, और अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना यार, और हमें सपोर्ट की ज़रूरत है, सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।